बच्चों, class 11th का unit number 1 का लास्ट चैप्टर हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है error. इस error के बारे में बच्चों हम पीछे भी एक lecture में डिस्कस कर चुके हैं, जब हमने किसी इंस्ट्रूमेंट का least count find out करना सीखा था। उस least count के साथ साथ हमने एक बात और सीखी थी कि जीरो error क्या होता है। Error का सिंपल सा मतलब हमने बताया था गलती, मतलब कोई हम कोई वैल्यू मेजर कर रहे हैं तो उसमें हमने क्या गलती कर दी है, क्या हमारा जो रिजल्ट है वो हमारे एक्चुअल रिजल्ट के बराबर क्यों नहीं आया, उससे ज़्यादा आ रहा है या उससे कम आ रहा है। ठीक है, वो बात हम वहाँ डिस्कस कर चुके थे। लेकिन error है क्या एक्चुअली में, उसको बहुत अच्छे तरीके से कितने type का है, कैसे error के कॉम्बिनेशन हम डिस्कस करेंगे, वो सारा का सारा टॉपिक इसमें पढ़ेंगे हम। डायमेंशनल एनालिसिस की जब हम बात करते हैं बच्चों, या error analysis की बात करते हैं, दोनों ही topic competitive point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चे इनको क्या करते हैं, याद करने की कोशिश करते हैं। बच्चे मैं ये कहता हूँ कि इन टॉपिक्स को आप किसके हिसाब से तैयार कीजिए, इन टॉपिक्स को आप कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से तैयार जब करेंगे तो आपको एक फीलिंग आएगी कि एक्चुअली में हम कर क्या रहे हैं। याद करने से फीलिंग नहीं आएगी, आप नोट करना इस बात को। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चे accuracy and precession. What do you mean by accuracy? कोई भी physical quantity जब हम मेजर करते हैं तो उसकी कोई ना कोई नॉन वैल्यू होगी और उस नॉन वैल्यू को हम ट्रू वैल्यू मान लेते हैं, that is the true value. तो जो हमने उसकी वैल्यू मेजर की है और वो उस नॉन वैल्यू के कितना क्लोज है, जितना ज़्यादा क्लोज होगी उतनी वो एक्यूरेट होगी। जैसे एग्जैक्ट वैल्यू थी 10, दो बच्चों ने वैल्यू अलग अलग से मापी, एक बच्चे ने मापा 9.58 और दूसरे बच्चे ने मापा 9.54। तो हम ये कहेंगे कि फर्स्ट वाली जो वैल्यू है वो रिलेटिव टू सेकंड ज़्यादा एक्यूरेट है। क्यों? क्योंकि वो किसके क्लोज है ज़्यादा, एक्यूरेट वैल्यू के, जो एग्जैक्ट वैल्यू है उसके क्लोज है, एग्जैक्ट वैल्यू के क्लोज है, तो इसीलिए उसको मोर एक्यूरेट कहेंगे हम। तो कंपैरेटिवली हम देखते हैं कि कौन सी वैल्यू आप जिस बच्चे ने मेजर की है वो कौन सी ज़्यादा एक्यूरेट है और कौन सी कम एक्यूरेट है। ओके, अब बात आती precession की। किसी भी इंस्ट्रूमेंट से जब हम कोई measurement करते हैं तो measurement करते हुए एक बात बहुत खास ध्यान रखनी होती है और वो इंस्ट्रूमेंट के ऊपर डिपेंड करती है, वो है precession. Precession का मतलब होता है कि एक इंस्ट्रूमेंट किस हद तक एक्यूरेट वैल्यू मेजर कर सकता है, that is called the precession. और बहुत मज़ेदार है ये बात, दोनों को अगर आप कोरिलेट करेंगे, मैं गारंटी देता हूँ बच्चों कि अगर आपने इसको ध्यान से सुना तो ये बहुत मज़ा आएगा आपको इसमें कि हाँ सर ऐसे होगा, और ये आपको लाइफ टाइम याद रहेगी ये चीज़। मान लेते हैं इन दोनों को कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। मान लेते हैं बच्चों एक एक लेंथ आप मेजर कर रहे हो और टीचर ने आपको वो लेंथ जो है वो दे दी 6.934 centimetre. This is the length of a wire.
6.934 centimetre. Have you got my point? Length दे दी आपको। अब तीन स्टूडेंट्स को अलग अलग से इंस्ट्रूमेंट दे दिया टीचर ने। पहले स्टूडेंट को दिया बच्चों मीटर स्केल, मीटर स्केल। दूसरे इंस्ट्रूमेंट को दिया वर्नियर कैलिपर, वर्नियर कैलिपर, और तीसरे को दे दिया बच्चों स्क्रू गेज, स्क्रू गेज ये दे दिया। अब ये जो केस है ये वाला देखिए आप, metre scale, vernier caliper, screw gauge. जो मीटर स्केल है आपको पता है इसका least count होता है बच्चों 0.1 सेंटीमीटर। जो बच्चे पहली बार ये lecture देख रहे हैं, मेरी उनसे यही रिक्वेस्ट होगी, least count वाला जो टॉपिक है, चैप्टर है, वो आप जरूर देखें बच्चों, उसके बाद आपको बड़ा मजा आएगा इसको समझते हो। अगर आप पहली बार आप देख रहे हैं तो शायद आपको थोड़ा कम समझ में आएगा, इस बात का आप ध्यान रखें। इसका least count दे रखा बेटे, वर्नियर कैलिपर का least count है 0.01, ये भी हम पिछले लेक्चर्स में निकाल चुके हैं। और स्क्रू गेज का least count है 0.001 सेंटीमीटर। अब तीनों बच्चों को बोला गया भी आप अपनी वैल्यू माप के दिखाइए। ये जो लड़का है ये इसकी मैक्सिमम क्लोजनेस जो है इस वैल्यू के मैक्सिमम कितना क्लोज जा सकता है माप मापते हुए 6.9 तक जा सकता है बच्चों, इससे ज़्यादा एक्यूरेट ये नहीं माप सकता। और हमें ऐसा लगेगा सर इससे ज़्यादा एक्यूरेट हो ही नहीं सकती। जो बच्चा जिसके पास मीटर स्केल है बच्चे ए के पास, तो वो तो फटाक से ये कहेगा इसको मापते ही कि मेरे जैसी कोई माप नहीं सकता सर, इससे ज़्यादा एक्यूरेट आ ही नहीं सकती। क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि उसका, उसके पास जो इंस्ट्रूमेंट था वो डेसिमल से केवल एक डिजिट तक ही, डेसिमल के बाद एक डिजिट तक ही एक्यूरेट माप सकता है। यहां तक बात क्लियर होगी। सेकंड पॉइंट पे आइए। बी बच्चे ने, जो बी नंबर टू पे था, उसने वर्नियर कैलिपर से मापा, उस बच्चे ने मापा 6.93, ये माप दिया बच्चे। तो उसकी वैल्यू जो है उसने कहा कि बस इससे ज्यादा एक्यूरेट नहीं आ सकती। जब स्क्रू गेज पे बात आई उसने मापा बेटे 6.93 एंड 3, तो सबसे ज्यादा एक्यूरेट कौन सी हुई? This one. सबसे लीस्ट एक्यूरेट कौन सी हुई? This one. हालांकि इसने अपनी जो लिमिट, जो इसकी हद थी, उसको बच्चे इसने उसके उससे क्या कर दिया, जितना भी मैक्सिमम पॉसिबल इसको हो सकता था कि मैं इस एग्जैक्ट मापूं, वो उसने मापी बेचारे ने, लेकिन लिमिटेशन ही उतनी थी, उसकी लिमिट ही उतनी थी। That is the meaning of precession. मतलब एक इंस्ट्रूमेंट मैक्सिमम कितनी डिग्री की accuracy दिखा सकता है।
मेरी बात समझ रहे हो? इससे ज़्यादा accuracy नहीं दिखा सकता। और ये accuracy कितनी दिखा सकता है बच्चों? ये तीन डिजिट तक की accuracy दिखा सकता है, ये टू डिजिट तक की दिखा सकता है और ये वन डिजिट तक की दिखा सकता है। मतलब ये हुआ किसी भी इंस्ट्रूमेंट का least count जितना ज़्यादा होगा, जितना कम होगा, सॉरी, जितना कम होगा उतना ही accuracy क्या आएगी बच्चों? accuracy तो नहीं कहेंगे, precession कहेंगे। precession उतना ही क्या होगा, ज़्यादा होगा। ये बात मैं यहाँ अगर लिख दूं, less will be the least count, least count, more will be the precession, more will be the precession. Least count जितना कम होगा precession उतना ज़्यादा होगा, मतलब उस इंस्ट्रूमेंट के, वो इंस्ट्रूमेंट उसकी वैल्यू उतने ही अच्छे ढंग से माप सकता था, ज़्यादा accuracy माप सकता था। लेकिन ये गलतफहमी दिमाग में कभी मत रखिए कि जिसका precession ज़्यादा होगा वो सबसे ज़्यादा एक्यूरेट होगा, ये ज़रूरी नहीं है बच्चों। अब फिर से हमने यही इंस्ट्रूमेंट तीन अलग अलग बच्चों को दिया। अब मैंने यही इंस्ट्रूमेंट दिया बच्चों सी को, ये डी को दे दिया और ये दे दिया बच्चों ई को दोबारा से। फिर उन बच्चों को बोला भाई आप अपने अपने लेंथ माप के लेके आइए। उन बच्चों ने लेंथ मापी, इसने मापी बच्चे सिक्स पॉइंट नाइन, अच्छे से मापनी आती थी उसको, माप ली उसने। इसने मापी बच्चों सिक्स पॉइंट एट फोर और ये माप पाया सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स थ्री। देख लीजिए आप, इनको ध्यान से देखिए, इनमें सबसे जो ज़्यादा क्लोज है हमारी एक्चुअल वैल्यू के वो कौन सा है, सिक्स पॉइंट नाइन थ्री फोर, ये कितना है बेटे सिक्स पॉइंट नाइन थ्री, ये कितना है सिक्स पॉइंट एट फोर, ये कितना है सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स थ्री। इन तीनों में से इसके नज़दीक सबसे नज़दीक कौन सा है, ये वाला है, है ना। और अगर ये नज़दीक है तो ये सबसे ज़्यादा एक्यूरेट है। और ये देखिए बच्चों, वैसे तो सिक्स पॉइंट नाइन थ्री फोर था और ये देख, ये माप के ला रहा है सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स थ्री, जबकि उसके पास एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट था जो सबसे ज़्यादा accuracy दे सकता था, लेकिन उसके मापने के तरीके की वजह से या उसके मापने का उसको ढंग नहीं था, उसने सबसे घटिया एक्यूरेशन करके दिखाई, वो दिखाई, measurement करके दिखाई, जबकि जिसके पास बिल्कुल least count, सबसे ज़्यादा least count जिसका था, उसने सबसे एक्यूरेट करके दिखा दिया। तो मेरी बात समझ गए, precession ज़्यादा होने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि accuracy भी ज़्यादा होगी, वो measurement करने पे डिपेंड करता है बच्चों। precession ज़्यादा होगा अगर किसी भी इंस्ट्रूमेंट का जितना least count कम होगा उसका precession उतना ज़्यादा होगा, मतलब उतना ही ज़्यादा accuracy से वो इंस्ट्रूमेंट माप सकता है। हमेशा मापेगा ये बात नहीं है बच्चे, वो डिपेंड करता है मापने वाले पे।
तो precession ज़्यादा होने के बावजूद भी accuracy कम हो सकती है और precession कम होने के बावजूद भी accuracy ज़्यादा हो सकती है। ये बात आपने ध्यान रखनी है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे accuracy and precession का। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप देखें कई बार इसी type का क्वेश्चन मिलता है, एक ही measurement को चार तरीके से लिखा मिलेगा और आपसे पूछ लेगा which may be the more accurate, which is has which has highest precession. इस type का क्वेश्चन इसके ऊपर बनता है। और छोटी सी बात है, उम्मीद है आप बच्चों को समझ में आया होगा। एक दो क्वेश्चन आप अपने आप करके देखना है इसके, ठीक है। नेक्स्ट आता है classification ऑफ एरर्स। अब क्वेश्चन ये बेटे error होता क्या है? जब भी हम कोई measurement करते हैं, अगर वो measurement हमारी एग्जैक्ट वैल्यू के साथ, जो सॉरी एग्जैक्ट तो नहीं कहेंगे उसको, ऑब्जर्व, एक तो होती है बच्चों ऑब्जर्व वैल्यू जो हमने ऑब्जर्व किया, जिसको मेजर किया है, और एक होती है गिवन वैल्यू, ट्रू वैल्यू जो गिवन है आपको। जैसे मैंने कहा, जैसे बार बार जिक्र कर रहा हूं मैं, लेंथ किसी भी वायर की लेंथ दे दी, एक लेबोरेटरी में बहुत अच्छे ढंग से मेजर करके लेके आए उसको, और उसकी वैल्यू मोस्ट precession के साथ, हाई accuracy के साथ 6.934। अब उसको ला के बच्चों को दे दिया और बच्चों ने उसको मापना है बारी बारी से, और तो उन सभी बच्चों के जो रिजल्ट्स आएंगे उनको हम किसके साथ कंपेयर करेंगे, इसके साथ कंपेयर करेंगे। So this value can be written as true value, true value, this is known as true value. मेरी बात समझ रहे हो? तो ट्रू वैल्यू जो आई है और जो हमें मेजर्ड वैल्यू की निकाली हुई है उनमें डिफरेंस का आना, यानी हमारे द्वारा मेजर की गई वैल्यू का ट्रू वैल्यू से मैच न करना कहलाता है error. क्या कहलाएगा बच्चों? Error कहलाएगा। Now what are the classification of errors? Errors की बेसिक classification दो है बच्चे, यहाँ अगर हम देखें। फर्स्ट है systematic error. What is systematic error? इसकी डिफरेंट कैटेगरीज हैं और सबसे पहले आता है इंस्ट्रूमेंटल error. Systematic error का मतलब ये होता है बच्चों कि जो error मतलब कुछ ना कुछ उस error के होने का नॉन रीजन होगा, कुछ ना कुछ रीजन होगा, वो हमें ढूंढना है रीजन, और अगर हमें एक बार वो रीजन मिल गया तो उसको हम आसानी से रिमूव कर सकते हैं। जब एक बात बच्चों हमेशा ध्यान रखिए लाइफ में, जीरो error मतलब आप ये नहीं है किसी भी इंस्ट्रूमेंट से माप रहे हो तो उसका error जीरो होगा। There will be little bit error takes place in that instrument, वो आप आगे जिक्र करेंगे उसका, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इंस्ट्रूमेंटल error. होता क्या है बच्चा, जो इंस्ट्रूमेंट आप यूज कर रहे हो, हो सकता है वो इंस्ट्रूमेंट खराब हो, उस इंस्ट्रूमेंट में कुछ गड़बड़ हो, उसकी कोई जो पत्ती है मान लीजिए जहां से मापना चाहते हो टेढ़ी हो गई है, आपने ध्यान नहीं दिया और आपने मापना शुरू कर दिया, तो आपके जो रिजल्ट्स आएंगे वो गलत आएंगे, उसमें पक्का error मिलेगा। कोई सुई है आपकी, जैसे हमारा हमने कैलिपर और स्क्रू गेज की बात की थी, जैसे मान लीजिए ये कोई स्केल है और इस स्केल में बच्चे ये जीरो है आपका, और ये इसके साथ मैच नहीं कर रहा है, वर्नियर स्केल का जीरो इसके साथ मैच नहीं कर रहा है, और आपने रीडिंग ले ली तो गड़बड़ हो जाएगी, रीडिंग आपकी इसमें सही नहीं आएगी। This is due to the erroneous instrument, मतलब इंस्ट्रूमेंट में खुद ही error है, वो खुद ही उसके अंदर कुछ कमी है और हम उसको आइडेंटिफाई करने से पहले नहीं कर पाए। सेकंड है error due to ignoring certain facts. अब होता है कई बार क्या होता है, जैसे हम कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जैसे एक, एक एक्सपेरिमेंट आएगा 11th class में बच्चों आपके, सिंपल पेंडुलम। सिंपल पेंडुलम क्या है, एक पेंडुलम की बॉब होती है, उसको धागे के साथ बांध के ऐसे और उसको यहाँ से डिस-, डिस्प्लेस कर देते हैं स्लाइटली, और वो ऐसे ऐसे ऑसिलेट करेगा बच्चों। ऐसे ऐसे ऑसिलेट करते हुए आप क्या देखेंगे कि उसका टाइम पीरियड हम नोट करेंगे, हम ये पता करेंगे कितने टाइम में इसने अपना एक साइकिल पूरा किया है। लेकिन हम एक बात भूल जाते हैं कि जहां वो ऑसिलेट कर रहा है वहां एयर का इफेक्ट है कुछ ना कुछ। जो फॉर्मूला है निकाला हुआ है सिंपल पेंडुलम के टाइम पीरियड का आगे आएगा, वो है बच्चे बगैर किसी error, मतलब बगैर किसी एयर रेजिस्टेंस के। लेकिन जहां हम उसको कर रहे हैं वहां एयर रेजिस्टेंस है, लेकिन हमने एक्सपेरिमेंट में उसको ध्यान नहीं दिया और ऐसा गड़बड़ कर दी, और उस गड़बड़ के होते ही क्या हो गया, आपके उसमें एक्सपेरिमेंट में पक्का कुछ ना कुछ error आएगा। ठीक, दूसरा एग्जाम्पल देखो, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जो, वो अर्थ के सरफेस के साथ, हाइट के साथ या डेप्थ के साथ बच्चे वेरी करते हैं। आप सर्टेन हाइट पे ऊपर की तरफ जाएंगे तो acceleration due to gravity decrease करेगी, डाउन द, अ, उसमें जाएंगे, नीचे की तरफ जाएंगे तो उसकी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। मान लिया आप किसी पहाड़ी पे जाके एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और आपने वहां भी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू ले ली 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, जबकि थी वहां कम और आपको पता नहीं था उस चीज़ का, इसीलिए वो जो error बनता है, हमने कुछ फैक्ट्स को इग्नोर कर दिया, उसकी वजह से कुछ ना कुछ हमारे रिजल्ट में कमी आएगी। That is called error takes place due to the ignoring some certain facts. और नेक्स्ट है error due to change in temperature, pressure, external factor जो हैं वो भी हमारे, अ, error पे इफेक्ट डालते हैं। आप एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, 27 डिग्री सेल्सियस पे आपने एक्सपेरिमेंट को सेटअप लगा रखा था, उसमें रीडिंग आपने लेनी थी, लेकिन और उसकी कंडीशन यही थी भी आप, उसके लेबोरेटरी का टेम्परेचर 27 डिग्री का होना चाहिए। अचानक कोई बाहर से आया और उस लेबोरेटरी के एसी को ऑन कर गया और वो एसी को कर गया 10 डिग्री सेल्सियस पे, तो 5 मिनट के अंदर रूम का टेम्परेचर हो गया 10 डिग्री सेल्सियस। रिजल्ट आपने कैलकुलेट कलेक्ट कर, वो तो 10 डिग्री पे कलेक्ट कर रहा है और आप कैलकुलेशन किसके हिसाब से कर रहे हो, 27 डिग्री के हिसाब से। पक्की बात है error आएगा ही आएगा। उसके बाद बच्चों random error, ये ऐसे error हैं जिनका हमें रीजन ही नहीं पता होता, वो किस वजह से आ सकते हैं, कोई कारण ही पता नहीं है उनका। और जब एरर्स का हमें रीजन नहीं पता है तो हम उस error को आसानी से मिनिमाइज नहीं कर सकते हैं। जब कोई रीजन ही नहीं पता बच्चे मिनिमाइज कैसे करेंगे? इसको मिनिमाइज कर सकते हो आप, इसको मिनिमाइज कर सकते हो, आपको पता चले भाई हाँ एयर रेजिस्टेंस थी, हम एक ऐसे रीजन प्लेस पे जाके उसको करें जहां पर एयर रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल हो या हुई ना, बिल्कुल अच्छा रिजल्ट देगा। लेकिन इसमें रीजन का पता नहीं है, और जब रीजन का पता नहीं है तो बच्चों इस केस में error को कम करने का केवल एक ही तरीका है, जितनी ज़्यादा बार ऑब्जर्वेशंस लेंगे जितनी ज़्यादा बार ऑब्जर्वेशंस लेंगे उतना ही error जो आएगा वो कम आएगा, ये बात आपने ध्यान रखनी है। तो मान लिया जैसे पहले बार ऑब्जर्वेशन की उसमें error आया कुछ, फिर दूसरी बार की, फिर तीसरी बार की, फिर एंड सो ऑन टू फिर एन टाइम्स की। तो अलग अलग टाइम पे एन टाइम्स पे आपने उनको ऑब्जर्व किया और एन से डिवाइड कर दिया। तो जितनी ज़्यादा बार ऑब्जर्व करके करोगे तो उनका मीन निकाल लोगे तो उस केस में जो error आएगा बच्चों वो क्या आएगा, काफ़ी कम हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा, जीरो का भी नहीं होगा। ये ध्यान रखें, error रिमूव नहीं कर सकते हम। इसके बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, that is maximum permissible error. What do you mean by maximum permissible error? हर एक इंस्ट्रूमेंट जो होगा बच्चे उसकी अपने एक लिमिटेशन है, वो एक उस लिमिट से ज़्यादा accuracy किसी भी हाल में नहीं दे सकता। एग्जाम्पल देखिए, मैक्सिमम परमिसिबल error क्या है, किसी इंस्ट्रूमेंट की लिमिटेशन की वजह से उसमें कुछ ना कुछ लिमिटेशन है कि मिनिमम <clears throat> इतनी accuracy इतनी मैक्सिमम माप सकता है, इससे ज़्यादा एक्यूरेटी, accuracy नहीं माप सकता है। तो वो कितना होगा, वो least count जितना होगा इस किसी भी इंस्ट्रूमेंट का उतना पॉसिबल error परमिसिबल error होगा। मतलब इतना तो भाई error आएगा, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर error होगा तो सोचने की बात है, लेकिन उतना कम से कम उतना error आ रहा है तो वो ठीक है, चल जाएगा, मतलब ये इंस्ट्रूमेंट की खुद की एक लिमिटेशन है। अब एग्जांपल देखो, मान लेते हैं एक मीटर स्केल से हमने मीटर स्केल से हमने लेंथ मापी बच्चों, यहाँ से ये कोई लेंथ ले ली, ये जीरो है, वन टू थ्री फोर फाइव, और इसके बाद ये आ गया बेटे वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, और ये आ गया बच्चों यहाँ पर वन टू, ये वन सेंटीमीटर है यहाँ पर, ये जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। हमने रिजल्ट निकाला बच्चों वन पॉइंट टू मीटर स्केल से जब आप रिजल्ट निकाल रहे हो तो वो रिजल्ट बच्चे आ गया वन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो इस इंस्ट्रूमेंट का least count कितना है, जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो अगर इससे आप वैल्यू निकाल लोगे तो पॉसिबल वैल्यू जो आएगी परमिसिबल error zero point one percent का होगा। इससे इतना कम भी आ सकता है और इतना ज़्यादा भी आ सकता है। तो यानी हमारी जो रेंज बन जाएगी one point two plus minus zero point one centimetre. मतलब या तो वन पॉइंट वन सेंटीमीटर लिखोगे इससे या वन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर लिखोगे, ये परमिसिबल है। इससे ज़्यादा अगर error इसमें मिलेगा तो उस error को फाइंड आउट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, कोई रीजन ढूंढना पड़ेगा कि वो error आया किसकी वजह से है।
बात समझ में आई? Least count error क्या होगा? Least count error is that error which takes place due to the least count of an instrument. And the maximum permissible error, इसका नाम भी इसी तरह से रखा बच्चों, maximum permissible error for any instrument is equal to the least count of that instrument. मतलब इस, इसको हम परमिसिबल है, इतना error तो पोस-, आ, आज आ जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। क्यों आ जाएगा? क्योंकि उसका least count है और least count के बराबर का error होना बनता भी है, क्योंकि मैंने उस दिन पहले ही बताया था जब हमने नेगेटिव error, error पढ़े थे ना हमने, और सिग्निफिकेंट फिगर आपको ध्यान होगा पिछले lecture में, सिग्निफिकेंट फिगर में भी हमने यही बात बताई थी, ठीक है। सो I think ये आपको क्लियर हो गया होगा किस प्रकार से हम error को फाइंड आउट करते हैं। और ये कौन सा error है बच्चों? ये है आपका मैक्सिमम परमिसिबल error, ठीक। Relative error, percentage error, what are these errors. सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चे absolute error की। बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन है। absolute error का मतलब होगा, absolute error का मतलब है true value minus true value minus observed value या कैलकुलेटेड वैल्यू भी आप कह सकते हो। जब आपको एक्चुअल वैल्यू ना दे रखी हो, ध्यान से सुन ले मेरी बात, जब भी बच्चों आपको एक्चुअल वैल्यू ना दे रखी हो तो उस एक्चुअल वैल्यू के ना देने पर हम किसको ट्रू वैल्यू मानेंगे, ये एक हमारे लिए मेन पॉइंट है यहाँ पर। तो उस ट्रू वैल्यू किसको मान-, मापेंगे ये देखिए आप, मान लेते हैं हमारे पास एक ऑब्जर्वेशन दे दी, एन type की ऑब्जर्वेशन दे रखी है, तो एन ऑब्जर्वेशन अगर आपने की है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, उन एन ऑब्जर्वेशंस का मीन निकाल लेंगे। जैसे एक आपने मेजर किया, एक वायर दे रखी है, उसकी लेंथ मापी, आपने टेन टाइम्स उसकी लेंथ मापी, पहली बार में सिक्स पॉइंट सिक्स आई, सिक्स पॉइंट फोर आ गई, सिक्स पॉइंट थ्री आ गई, तो टेन टाइम्स माप ली, तो कितनी ऑब्जर्वेशंस आ गई आपके पास, टेन ऑब्जर्वेशंस आ गई। उन टेन ऑब्जर्वेशंस को क्या किया हमने, टेन की टेन ऑब्जर्वेशंस को जोड़ा और टेन से डिवाइड कर दिया, वो जो वैल्यू आ गई बच्चे वो आ जाएगी मीन वैल्यू। तो जब हमें एग्जैक्ट एक्यूरेट वैल्यू नहीं दे रखी है तो उस केस में जो मीन वैल्यू है, मीन वैल्यू जो है that is equal to true value, उसको ही हम ट्रू वैल्यू ट्रीट करेंगे। अगर आपको ट्रू वैल्यू दे रखी है तो अच्छी बात है, और अगर बच्चे ट्रू वैल्यू नहीं दे रखी है तो आप मीन वैल्यू को ही ट्रू वैल्यू मानेंगे। इसको बच्चों मैं लिख देता हूँ A M, this is the mean value. तो सबसे पहला जो error है absolute error, absolute error क्या है, this is the difference between the true value and the observed value. Now what is the true value? True value is A M, this is A M. किसमें निकालना चाहते हो बच्चों absolute error? हम फर्स्ट टर्म में निकालना चाहते हैं, ठीक है। फर्स्ट टर्म में आ गया आपके पास minus A one, this is an absolute error in A one. Similarly what is the absolute error in A two? That is A M minus A two.
तीसरा केस बनता है absolute error in three, that is A M minus A three. इसी प्रकार बच्चे absolute error in N आ जाएगा A N minus A M minus A N. A N क्या है? जैसे मान लो दस ऑब्जर्वेशन की थी, मीन वैल्यू माइनस पहली ऑब्जर्वेशन, वो पहली ऑब्जर्वेशन का error आएगा, पहले में कितना error उसने शो किया। जब उसने दूसरी बार उस लेंथ को मापा, फिर उसने उसको मीन में से घटाया, फिर देखा अब कितना error शो कर रहा है। तो अलग अलग केस में error अलग अलग आ रहा है, जरूरी नहीं कि अलग अलग आएगा, एक जैसा भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। ये पॉजिटिव वैल्यू भी आ सकती है और ये नेगेटिव वैल्यू भी आ सकती है, ये भी पॉसिबिलिटी है। ठीक, तो यहाँ जो absolute error है उसकी वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी। अगर ये वैल्यू ज़्यादा होगी तो नेगेटिव चला गया, और बच्चे ये वैल्यू अगर कम हो गई तो क्या हो गया, वो पॉजिटिव चला गया। ये बात ध्यान रखें, ठीक है। दूसरा आता है absolute error के बाद, this is absolute error. Next है mean absolute error. Mean absolute error, mean absolute error क्या होगा? Mean absolute error क्या है बेटे? जितने भी एब्सोल्यूट एरर्स आए हैं उन सब का मीन कर दीजिए, उन सब का क्या कर देंगे, मीन कर देंगे। डेल्टा ए, इन सब का मीन कर दो, तो क्या आएगा बच्चों, डेल्टा ए वन, मॉडुलस लेंगे क्योंकि सारे के सारे error चाहे नेगेटिव है चाहे पॉजिटिव, सभी एरर्स क्या होंगे, ऐड होंगे। Delta A two and so on to delta A N divide by N. This is the mean absolute error. उसको हम क्या कहेंगे बच्चों, mean absolute error कहेंगे। बात समझ में आई? तो mean absolute error क्या होगा? Mean absolute error का सिंपल सा मतलब ये है, जितने भी absolute error हमने निकाले हैं उन सभी error को क्या कर दीजिए बेटो, आप जोड़ दीजिए, और जितनी आपके एब्सोल्यूट एरर्स आए हैं उनसे क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, वो आपका mean absolute error आ जाएगा, mean absolute error आ जाएगा। क्लियर? इसके बाद आता है रिलेटिव error. ये दो जो लास्ट के error वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चे, क्योंकि यही हमारे फिजिकल सिग्निफिकेंस में यही काम आता है हमारा रिलेटिव error. रिलेटिव error क्या आएगा? रिलेटिव error आएगा mean absolute error divide by mean value. What is mean value? A M, या इसको ट्रू वैल्यू भी कह सकते हैं। Mean absolute error divide by true value is known as relative error. ठीक, और लास्ट है परसेंटेज error.
Percentage error, percentage error आएगा बेटा, mean absolute error को डिवाइड कर दीजिए आप 100 से, वो आ जाएगा आपके पास परसेंटेज error. बेटा क्वेश्चन करते हैं हम। The diameter of a wire as measured by the screw gauge was found to be, उसकी वैल्यूज दे रखी हैं हमें, और वैल्यूज क्या क्या दे रखी हैं, वैल्यूज हैं 2.620, एक वैल्यू दे रखी है बेटा 2.620, this is value A one मान लेते हैं इसको, ठीक है। सेकंड वैल्यू दे रखी है 2.625, 2.625। तीसरी वैल्यू दे रखी है 2.630, 2.630। फोर्थ वैल्यू दे रखी है 2.628, 2.628। फिफ्थ वैल्यू दे रखी है, अ, 1 2 3 4, फिफ्थ, फिफ्थ दे रखी है 2.626, 2.626, दिस इज फिफ्थ वैल्यू। तो ये दे दिया बच्चे अपने पास, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, find out the absolute error, mean absolute error, relative error and the percentage error, ये निकालना बच्चों हमने। तो मैंने क्या कहा था, जब हमारे पास कई सारी ऑब्जर्वेशंस दे रखी हो, ट्रू वैल्यू अगर ना दे रखी हो, अगर ट्रू वैल्यू दे रखी तो बहुत अच्छी बात है बच्चों, फिर तो आपने उस जो भी ट्रू वैल्यू दे रखी ट्रू वैल्यू में से फर्स्ट घटा दो डेल्टा ए वन आ जाएगा, सेकंड घटा दो डेल्टा ए टू आ जाएगा, थर्ड घटा दो डेल्टा ए थ्री आ जाएगा। लेकिन अगर ट्रू वैल्यू ही नहीं दे रखी तो सबसे पहले क्या निकालोगे, इनकी मीन वैल्यू निकाल लेंगे। तो इन सब का मीन क्या आएगा बच्चे, ए एम आ जाएगा। इन सबको ऐड कर दो, सबको ऐड कीजिए, 5 8 13 प्लस 6 9, 19, 2 2 4 7 9 11 12, 1 2 3 4 5 31, और ये आ जाए 1 2 3 4 5, दैट इज 11, सॉरी 13, डिवाइड बाई कितनी टर्म है 5। इसको आप सोल्व कीजिए, या 2 कितना बचा बेटो 6 2 5 8, ये आ गया बच्चे। लेकिन ध्यान रखना है क्योंकि हम <clears throat> सिग्निफिकेंट फिगर भी कर चुके हैं, पिछला lecture आप जरूर देखें एक बार अगर आपने नहीं पढ़ा है तो, क्योंकि उसके बगैर यहाँ आपको दिक्कत आएगी। और राउंडिंग ऑफ भी हमने सीखा था पिछले, अ, lecture में कि कैसे करते हैं, तो उसको यूज करेंगे हम यहाँ पर। डेसिमल के बाद बच्चों 3 डिजिट है, यानी लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर हमारे पास इसमें 4 है और यहाँ कितने हो गए 5 हो गए, तो आंसर आपका इसमें 4 में लिखना है। तो 2.626, this is the mean absolute error, mean sorry हाँ mean value, not mean absolute error, this is the mean value. क्या आगे बच्चों ये मीन वैल्यू। तो अब निकालते हैं हम delta A one. Delta A one आएगा मीन वैल्यू Two point six two six minus calculated value two point six two zero, ये आ जाएगा बच्चों zero point zero zero six. फिर निकाल लेंगे डेल्टा ए टू, निकालिए इसमें two point six two five minus two point six two zero that is equal to zero point zero zero five. तीसरा केस आ जाएगा डेल्टा ए थ्री। अब देखो बच्चे यहाँ आ गया टू पॉइंट सिक्स, ये, ये, ये एक मिनट ध्यान दें, यहाँ हमारे पास क्या था, ये ए एम तो ये था ना, और ये वैल्यू ये थी, तो ये यहाँ आएगा, तो ये आ जाएगा zero point zero zero one, ठीक है। Two point six two six minus two point six two five. Next आएगा टू पॉइंट, ए एम कितना है, ए एम है टू पॉइंट सिक्स टू सिक्स, यहाँ हम ट्रू वैल्यू लिखेंगे minus two point six three zero, ये आ जाएगा बच्चों zero point zero zero four, minus का हो जाएगा। और ए फोर कितना आएगा, ए फोर आ जाएगा two point six two six minus two point six two eight, इनको आप सब्ट्रैक्ट करके देखेंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू। और ए फाइव जो आएगा, अब ये देखो बेटे माइनस का आएगा ना, ये भी, ये भी माइनस का आएगा, ये भी माइनस का आएगा। Two point six two six minus two point six two six, exact भी इतनी ही है और कैलकुलेटर भी इतनी ही है, तो क्या आ जाएगा zero point zero zero zero. देखो बच्चे ये भी रिप्रेजेंटेशन का एक बेस्ट तरीका है कि आप मेजर कैसे कर रहे हो, किससे मेजर कर रहे हो आप, least count से। तो बेटर है कि आप चाहे जीरो लिखें लेकिन उसको भी आप डेसिमल थ्री तक दिखाएं। ये इस बात को इंडिकेट कर रहा है कि आपने किस इंस्ट्रूमेंट से उसको मापा है। अगर बच्चे क्या करते हैं, मान लें एक एग्जांपल दूं मैं, बच्चों ने लिस्ट किससे निकाला, कैलिपर से निकाला, कैलिपर लिया उन्होंने और कैलिपर से उन्होंने वैल्यू निकाली two point seven three two. कौन सा इंस्ट्रूमेंट लिया था, कैलिपर, और निकाल दिया क्या बच्चों उन्होंने three, two point seven three two centimetre, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, गलत हो गया। मीटर स्केल से आप माप सकते हो वन पॉइंट सिक्स मान लिया, इतने तक माप सकते हो। और एक बच्चे ने वन पॉइंट सिक्स वन अगला डेसिमल भी अपने हिसाब से लगा दिया, अभी छः के बहुत नज़दीक था जी, छः से थोड़ा सा आगे तो था लेकिन बहुत नज़दीक था, तो वो एक ही होगा, तो उसने आइडिया से एक लगा दिया। माप किससे रहा था, मीटर स्केल से। टीचर के पास गया, टीचर ने देखा बच्चे क्या इंस्ट्रूमेंट था आपके पास मापने का, बोला सर मीटर स्केल। गलत, और एग्जैक्ट हो सकती थी उसकी, लेकिन जब उससे माप ही नहीं सकता सेकंड डेसिमल तक, तो उसने माप कैसे दिया। ये बात आपने ध्यान रखनी है किस प्रकार से हम measurement करेंगे। क्लियर? तो हमारे पास ये क्या आ गया बच्चों, ये आ गया absolute error. अब निकालना है mean absolute error.
Mean absolute error निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इन सभी को जोड़ेंगे। याद रखें चाहे ये प्लस में हो चाहे ये माइनस में हो, सभी को ऐड कर दो। Six plus seven four, seven, six plus one seven plus four eleven plus two thirteen, zero point zero one three divide by five, ये आ जाएगा बच्चों zero point zero zero two six. फिर वही बात आ गई। अब हमारी जो वैल्यू चली गई है बच्चों यहाँ पर, फिर से चार कितने डेसिमल वो डिजिट आ गए इसमें, इसमें आ गए हमारे पास डिजिट कितने थे देखो, यहाँ तो था वन सिग्निफिकेंट और यहाँ कितने हो गए टू सिग्निफिकेंट, तो इसको हमने किस में चेंज करना पड़ेगा, वन सिग्निफिकेंट में, that is zero point zero zero three. ये जीरो कौन सी कहलाएंगी, कल पिछले lecture में हमने पढ़ा था सिग्निफिकेंट में, these zeros are known as leading zeros, और लीडिंग जीरोज कभी भी सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट नहीं होती, तो इसका least count क्या आएगा बच्चों, वन आएगा। क्लियर। ये हमारे पास एक आ गया, ये आ गया बच्चों mean absolute error. अब निकालना है रिलेटिव error. रिलेटिव error कैसे निकालोगे, zero point zero zero three को आप मीन वैल्यू से डिवाइड कर दीजिए और मीन वैल्यू आई है हमारी two point six two six. This is the relative error. Relative का मतलब ट्रू वैल्यू के कंपैरेटिवली कितना error उसमें आया है, तो अगर आप डिवाइड करके देखो तो बहुत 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 कम आएगा। जितनी ज़्यादा वैल्यू हमारे पास है और उसमें ये error कम आ रहा है ऊपर का, तो रिलेटिव वैल्यू और कम हो जाएगी। इसलिए हमें कोई ज़्यादा घबराने की बात उसमें नहीं कह सकते, हम ठीक है मान लें, हाँ चलो ठीक है इतना है तो कोई बात नहीं है। परसेंटेज error क्या होगा बच्चों, zero point zero zero three divide by two point six two six multiply by hundred, ये कह लेंगे हम परसेंटेज error. तो बच्चों ये था आज का हमारा टॉपिक। इसका लास्ट जो lecture होगा, नेक्स्ट lecture error combination का, फर्स्ट unit का लास्ट lecture होगा वो। उसके बाद हम वेक्टर स्टार्ट करेंगे बच्चों, और उम्मीद करता हूँ वेक्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा 11th class के लिए। तो आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसके बाद आपका physics का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू होने वाला है वेक्टर। ठीक है, तो वो तभी समझ में आएगा बच्चे जब आप एक बार शुरुआत से हर एक lecture को ध्यान से देखेंगे। आज के lecture में कुछ टर्म्स आई हैं जो पिछले लेक्चर्स में हमने यूज़ की थी, उसके लिए आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जहां भी डिस्क्रिप्शन में कोई लिंक आपको मिलेगा 11th class से रिलेटेड, उसको क्लिक करें, वहां पर सारे के सारे lecture आपको मिल जाएंगे। Okay, thank you very much.